यहाँ व्लोग नवरात्री का पहला दिन यानि नवरात्रा स्थातना के उपर मैं बना रहा हूँ और इस व्लोग में मैं आपको सिरोई के सभी मुख्य मंदिरों में आपको ले जा रहा हूँ और वहाँ पर माता जी के दर्शन करवाँगा वहाँ पर माता जी के बहार कैसा डेकोरेशन किया है और क्या-क्या माता जी का कैसा रूप है, कैसा स्रंगार है तो सब कुछ मैं इस व्लोग मैं आपको दिखाऊंगा So, Hello Guys, this is your David Solangi and welcome back to my channel करते हैं नहे व्लोग की शुरुआत नहे दिन के साथ और अब हम चलते हैं माता जी के दर्शन करने के लिए So, Guys, यह व्लोग नवरात्री का पहला दिन यानि नवरात्र स्थापना का है चुक यह अज स्थापना का दिन है, तो मैं आपको सिरोई के सभी मुख्य मंदिरों के दर्शन करवा लेता हूँ तो सबसे पहले गाईज मैं आपको लेकर आया हूँ काल का माता मंदिर भाटकडा और इस गर्बा मंदल की खास बात यह है कि यहाँ पर लोगी देवी देवता का रूप धारन करते हैं और फिर गर्बा करते हैं अब मैं आपको लेकर आया हूँ यहां पर हर साल दुर्गा मा की भवे प्रतिमा की स्थापना की जाती है और नौ दिन माता की आराधना में गर्बे किये जाते हैं आप माता जी के दर्शन कर लीजिए अब मैं आपको लेकर आया हूँ शिरोई के सबसे चमतकारिक काली का माता मंदिर यह वनन आपकाली हाती पर विराजमान है वैसे यहां गर्बे तो नहीं होते पर मैं आपको दर्शन करवाने के लिए आया हूँ अब हम आये हैं आशापूरा माता मंदिर वैसे लोकल लोग टेकरी के नाम से स्थान को जानते है क्योंकि यह मंदिर बाकी सबसे अलग थोड़ी हाइट पर एक पहाड़ी परिस्थित है और यहां पर गर्बे काफी डिसेंट वे में होते हैं और अब मैं आपको लेकर आया हूँ एक और पुराने मंदिर चामुंडा माता मंदिर यहां पर काफी ज़्यादा भीड होती है गर्बो में और लोगों का जोस्तों आप देखी सकते हो अब हम आए हैं मातर माता जी मंदिर यह शिरोई की एक लोग देवी है और यहां के गर्बों का सिंपल सा रूल है तो यह थे शिरोई के मुख्य मंदिर और नवरत्रा इस्थापना का पहला दिन और यह शिरोई के सारे मुख्य मंदिर और I hope की माता जी की दर्शन आपके अच्छे से हुए होंगे वहां माता जी की प्रतिमाए माता जी के बहार का डेकोरेशन और मगर्बा पांडल आपको अच्छे लगे होंगे तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले व्लोग में जब तक के लिए टाटा बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ